नमस्कार, Dharohar में स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ ज्योति सिंह। हमारी आज की खास पेशकश है चमकती तलवार फौलादी ढाल chhatrasal. जी हां, आज हम बात करेंगे bundelkhand केसरी के नाम से विख्यात maharaja chhatrasal की। maharaja chhatrasal का नाम इतिहास में एक पराक्रमी राजा और bundelkhand के सूरवीर के रूप में दर्ज है। उन्हीं से bundelkhand की पहचान होती है। तो आइए देखते हैं इस वीर गाथा को। जान है सो मान है, न मान है सो जान है। chhatrasal के पन्नों पे सिरनामों पर अक्सर ये पंक्ति लिखी रहती थी। इस पंक्ति में chhatrasal के स्वाभिमानी चरित्र का अंदाजा सहज ही लगाया जा सकता है। chhatrasal का जीवन गौरव गाथाओं से भरा पड़ा है। 82 साल की उम्र और 52 की युद्ध, सभी में जीत, ऐसा था महाराज chhatrasal का पराक्रम। तभी तो आज भी bundelkhand की जनता उनका गुणगान करती है। वो जगह जहां महाराज chhatrasal ने राज किया, दरबार लगाया, वो आज भी मौजूद है अपनी उजली निशानियों के साथ। छत्ता तेरे राज में धक धक धरती होए, जित जित घोड़ा मुख करे तित तित फतेह होए। सचमुच ऐसे ही थे chhatrasal. वो जहां भी जाते विजय की उनकी अगुवाई करती। अद्वितीय थी chhatrasal की वीरता, असाधारण था chhatrasal का शौर्य। यह है bundelkhand के जनक maharaja chhatrasal की कर्मभूमि, जिसका कण कण आज भी उनकी वीर गाथाओं से गुंजायमान है। दुर्गम पहाड़ियों से चारों तरफ से घिरे महेवा मऊ सहानिया को maharaja chhatrasal ने नई पहचान दी थी। उन्होंने इसे अपनी रियासत बनाकर कई सालों तक एक छत्र राज किया। chhatrasal के पिता का नाम चंपत राय था। chhatrasal का जन्म 4 मई 1649 को टीकमगढ़ के महेबा में हुआ। chhatrasal ऐसे ख्याति प्राप्त राजा बने जिन्हें दुर्गा, लक्ष्मी और सरस्वती यानी शक्ति, धन और ज्ञान की कमी नहीं महसूस हुई। बावजूद उनके जीवन में कई उतार चढ़ाव आए, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। वो हमेशा अपनी प्रजा के हितों के लिए संघर्ष करते रहे। वो न्यायप्रिय शासक थे, जिसके चलते जनता उनका गुणगान करती नहीं थकती थी। chhatrasal ऐसे राजा थे जो हमेशा अपनी प्रजा की भलाई के लिए सजग रहते थे। उन्होंने अपनी प्रजा की आजादी के साथ कभी कोई समझौता नहीं किया। यही वजह है कि उन्होंने 5 घुड़सवार, 25 पैदल सैनिकों के दम पर मुगलों के खिलाफ बगावत कर दी।
ये chhatrasal की लोकप्रियता थी कि युद्ध लड़ते लड़ते उनकी सेना की संख्या 3 लाख तक पहुंच गई। chhatrasal ने अपने जीवन में 52 युद्ध लड़े और सभी में वो विजयी रहे। उन्होंने मुगलों को न सिर्फ पराजित किया बल्कि कभी उन्हें अपनी सीमा में घुसने नहीं दिया। उनका पूरा जीवन युद्ध भूमि में ही बीत गया। कहा जाता है जब maharaja chhatrasal की उम्र 82 साल की थी, उसी दौरान औरंगजेब के सेनापति बंगस ने 1729 में bundelkhand पर भारी सेना के साथ हमला कर दिया। ढलती उम्र में अपनी रियासत पर मुगलों के इस आक्रमण से राजा बेहद चिंतित हो उठे। तब उन्होंने बाजीराव पेशवा को पत्र लिखा जिसमें उन्होंने इस युद्ध में मदद करने की मांग की। chhatrasal के इस पत्र को पाते ही पेशवा अपनी फौज के साथ bundelkhand पहुंच गए। युद्ध में मुगल सेनापति बंगस को पराजित करने में chhatrasal का साथ दिया। 4 दिसंबर 1731 को राजा chhatrasal परलोक सुधार गए, लेकिन आज भी उनकी रियासत की जनता उन्हें देवता के रूप में मान देती है। खुद chhatrasal सनातन धर्म और प्रणामी संप्रदाय को मानने वाले थे। वो एक उद्भट विद्वान होने के साथ सिद्धहस्त भूगर्भ शास्त्री भी थे। chhatrasal स्वामी प्राणनाथ को अपना गुरु मानते थे। पूरी जिंदगी में अपनी जनता की भलाई के लिए उन्होंने संघर्ष किया। जनता के हितों के लिए chhatrasal ने विपत्तियों का डटकर मुकाबला किया। तभी तो उनके जाने के इतने सालों के बाद भी पूरा bundelkhand उन्हें एक न्यायी राजा और एक अजेय नायक के तौर पर याद करता है। Narendra Singh Parmar, bureau report, IBC24, Chhatarpur. किले की दीवारें अक्सर फौलादी होती हैं, लेकिन इनमें से कुछ के निर्माण पीछे छुपे होते हैं कोमल जज्बात। maharaja chhatrasal का अपनी पहली रानी के लिए बनाया गया bundelkhand का ताजमहल इसी की मिसाल है। इस बेमिसाल इमारत को आज प्रेम की निशानी के रूप में देखा जाता है।
bundelkhand का ताजमहल प्रतीक है वीर राजा और एक सौंदर्यमयी रानी के प्यार का। इस महल को रानी कमलापति के नाम से भी जाना जाता है। maharaja chhatrasal ने अपनी पहली रानी कमलापति की याद में इस महल को बनवाया था। इस महल में शुष्क भित्ति चित्रण तकनीक से 180 चित्रांकन किए गए हैं। महल के ऊपरी खंड में 7 गुंबद हैं, जिनमें 48 पंखुड़ियों वाले कमल पुष्प दिखाई देते हैं।
ये सब बुंदेली कला की बेहतरीन झांकी पेश करते हैं।
म्यूजियम के साथ साथ महत्वपूर्ण कमलापति, जो महाराजा chhatrasal की प्रथम रानी थी, उनका महत्वपूर्ण स्मारक है यहाँ पे। उसके बाद की स्वयं chhatrasal जी का स्मारक यहाँ पे है, जहाँ से बताया जाता है chhatrasal जी यहाँ से गायब हो गए।
रानी कमलापति के महल से कुछ ही दूरी पर बनी है राजा chhatrasal की समाधि। बुंदेली स्थापत्य कला में निर्मित इस सुंदर स्मारक का निर्माण महाराजा chhatrasal की स्मृति में बाजीराव पेशवा प्रथम ने करवाया था। राजा chhatrasal के बड़े बेटे हृदय शाह के नाम पर यहाँ एक हृदय शाह महल भी है। जब हृदय शाह ने पन्ना रियासत की राजगद्दी संभाली थी, उसके बाद जब वो मऊ आए थे तो इसी महल में उन्होंने आराम किया था।
यहाँ प्रत्येक शैव धर्म या वैष्णव धर्म या शाक्त धर्म जितनी भी मूर्तियाँ रखी है, सब मूर्ति कला से बहुत ही अच्छी है, बहुत अच्छा सुंदर है।
संकट मोचन मंदिर है, जहां खुद महाराज chhatrasal संकट के समय उस मूर्ति के सामने बैठते थे। वीर हनुमान जी की बहुत अच्छी मूर्ति है। 108 मोन्यूमेंट एक जगह होना, इसके लिए थोड़ा सा डेवलप करने की जरूरत है।
बेजोड़ नक्काशी, बेहतरीन निर्माण शैली और सुंदरता के लिए जाना जाता है ये मस्तानी महल। इस महल का निर्माण 1696 ईस्वी में महाराजा chhatrasal ने करवाया था। बाजीराव पेशवा एक युद्ध में विजय हासिल करने के बाद मऊ सहानी आए थे और मस्तानी से विवाह किया था। ऐसे कई महल, किले और स्मारक महाराजा chhatrasal की इस भूमि पर अब भी सीना ताने खड़े हैं, जो उस दौर की सुनहरी गाथा मग्न होकर सुनाते हैं। Narendra Singh Parmar, IBC24, Chhatarpur.
किला, गढ़ या कहें दुर्ग, राजशाही और इसी के इर्द गिर्द घूमती थी पूरी सत्ता। सामरिक दृष्टि से ये बेहद अहम हुआ करते थे। किसी राजा के शौर्य, उसके पराक्रम, उसके उत्थान और पतन की दास्तां भी जुड़ी होती है किलों से। आज ऐसे ही एक खास किले से रूबरू कराएंगे आपको। ये किला किसी साधारण राजा का नहीं बल्कि बुंदेला maharaja chhatrasal का है।
खंडहर महल, सुनसान किला, चुप्पी की चादर ओढ़े बुलंद दरवाजे, ये सब अब भले ही सन्नाटे में डूब गए हों, लेकिन कभी गुलजार हुआ करते थे। यहाँ किलकारियां गूंजा करती थीं। ये दरवाजे यहाँ आने वाले हर एक का दिल से इस्तकबाल किया करते थे। बियाबान में आबाद ये किला और ये महल कभी बुलंद केसरी महाराज chhatrasal की राजधानी का केंद्र हुआ करते थे। छतरपुर जिले से महज 15 किलोमीटर दूर मऊ सहानिया में आज भी सांसें ले रही है शौर्य, पराक्रम और शूरवीरों की ये दुनिया। इसके चप्पे चप्पे में लिखे हुए हैं स्वर्णिम इतिहास के अध्याय। ये पहाड़ियां, ये दरख्त और ये तालाब गवाह हैं उस दौर के जब राजा chhatrasal के घोड़े की टापों से धक धक करने लगती थी धरती। ये वही जगह है जिसमें कभी लगा करता था chhatrasal का दरबार। कहते हैं राजा chhatrasal ने मऊ सहानिया में करीब 40 से लेकर 50 किलों, महलों, मंदिरों, द्वारों और स्मारकों का निर्माण कराया था। वक्त की आंधी में वो सब ढह गए, लेकिन अब भी चंद निशानियां यहां बची हुई हैं।
ये 1955 में पंडित जवाहरलाल नेहरू उस समय प्रधानमंत्री थे, इन्होंने इसका उद्घाटन किया था।
जो पहाड़ों पर महल बनाए कि कभी यदि कोई चढ़ाई भी करता है तो उन सबसे बचने के लिए सब चीज़ें की गई। ये सब शायद अब नहीं होता है, अब ये सब चीज़ें देखने के लिए नहीं मिलती हैं।
अपने आप में अद्वितीय। यहाँ पर्यटन की बहुत संभावना है, क्योंकि यहाँ पे कबीर मंदिर भी अलग अलग संप्रदाय से जुड़ने वाले अलग अलग स्थल है। हजारों की तादाद में यहाँ पर श्रद्धालु और दर्शक या इतिहास से जानने वाले लोग आते हैं।
रियासत काल में बने महलों में सबसे खास है ये बादल महल, जो अपनी भव्यता के लिए जाना जाता है। बादल महल दो पहाड़ियों के बीच बना है, जिसमें एक नहीं बल्कि कई विशाल दरवाजे हैं। हालांकि अब ये महल बदहाल हो चुका है, लेकिन खंडहर को देखकर इसके बुलंद अतीत का पता अपने आप ही चल जाता है। बादल महल के पास ही है महेवा दरवाजा, जिसकी विशालता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि कभी यहां से शाही हाथियों के काफिले गुजरा करते थे। महेवा दरवाजे से कुछ ही दूरी पर स्थित है शीतल गढ़ी। इसकी बनावट किसी महल और किले से कम भव्य नहीं है।
माना जाता है कि शीतलगढ़ी जितनी जमीन के ऊपर है, उतनी ही जमीन के भीतर भी है। मऊ सहानिया के इन सभी महलों और दरवाजों में बुंदेली स्थापत्य कला की छाप साफ साफ नजर आती है। Narendra Singh Parmar, IBC24, Chhatarpur.
Maharaja Chhatrasal की शौर्य गाथा कहता उनका किला सैलानियों के आकर्षण का सबसे बड़ा केंद्र है। chhatrasal के प्रेम की अजब कहानी भी सुनाता है ये फौलादी दुर्ग।
यह है ऐतिहासिक तिंदनी दरवाजा। ये दरवाजा साक्षी है महान गुरु शिष्य की पहली मुलाकात का। जी हां, ये वही तिंदनी दरवाजा है जहां महाराजा chhatrasal और उनके गुरु महामती प्राणनाथ की भेंट हुई थी, जिसके बाद राजा chhatrasal ने प्रणामी धर्म की दीक्षा ली और प्राणनाथ ने chhatrasal का राज तिलक कर उन्हें अपराजयी होने का आशीर्वाद दिया। कुछ समय बाद राजा chhatrasal ने पन्ना को अपनी राजधानी बनाया। आज भी पन्ना में प्रणामी मंदिर मौजूद है जहां प्राणनाथ ने समाधि ली थी। ये मंदिर अब प्रणामी धर्म का प्रमुख केंद्र बन गया है।
तो उनके पास समीप ही उनके गुरु का भी, प्राणनाथ जी का भी वहाँ मंदिर बना है, सिद्ध मंदिर। तो इस पास आसपास देखने के लिए पर्यटकों की दृष्टि से बहुत अच्छा है।
राजा chhatrasal की राजधानी रही मऊ, सहानिया और महेवा इलाके में कई और भी स्मारक और मंदिर मौजूद हैं। ये स्मारक इतिहास के सच्चे प्रतिनिधि हैं। यहाँ मौजूद निर्माणों में बेरछा रानी का मकबरा, सवाई सिंह का मकबरा, बावन चौकी, 64 योगिनी मंदिर, तपसीजी का मंदिर, भीमकुंड मंदिर समूह, बिहारी जू का मंदिर, सूर्य मंदिर, नाग मंदिर, गणेश मंदिर और गौरैया माता का मंदिर प्रमुख हैं। इन मंदिरों के चलते ही इतिहास की ये नगरी आस्था के जीवंत द्वार के तौर पर भी जानी जाती है।
कि यहाँ जितनी भी 64 योगिनी मूर्तियाँ हैं सभी शेप हैं और बड़े सुंदर हैं। यहाँ का महत्वपूर्ण मूर्तियाँ हैं, जैसे रावण अनुग्रह मूर्ति भी बड़ी अच्छी है यहाँ, और विष्णु के दशावतार संबंधी भगवान विष्णु के जो परिकर में दशावतार मूर्तियाँ हैं वो भी बहुत महत्वपूर्ण हैं।
कहते हैं अभी जिस बियाबान में खंडहर, किले और महल मौजूद हैं, वो कभी तंत्र साधना का केंद्र भी रहा है। माना जाता है कि इन पुरातन महलों में अकूत खजाना गड़ा हुआ है। इसी मान्यता के चलते इन पुरातन निशानियों का वजूद खतरे में भी पड़ गया है।
बल्कि सुरक्षा के अभाव में कई ऐतिहासिक निशानियां तो जमींदोज होने के कगार तक पहुंच चुकी हैं। नरेंद्र सिंह परमार, IBC24, Chhatarpur.
अगर आप भी महाराजा chhatrasal की नगरी को देखना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले ये जान लेना होगा कि आप यहाँ पहुंचेंगे कैसे। चलिए हम आपको बता देते हैं कि किस तरह से आप पहुंच सकते हैं छत्ता के राज में।
chhatrasal की इस राजधानी को पर्यटकों का इंतजार है ताकि ये अपनी गौरवशाली अतीत को बता सके। तो यदि आप यहाँ का रुख करना चाहते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि यहाँ कैसे पहुंचा जा सकता है। मऊ सहानिया धुबेला पहुंचने के लिए सभी तरह के साधन मौजूद हैं। आप सड़क या रेल मार्ग के जरिए यहाँ पहुंच सकते हैं। यहाँ पहुंचने के लिए प्राइवेट बसों की सेवा उपलब्ध रहती है। यहाँ के लिए किराए की टैक्सी भी मिल जाती है, जिससे आसानी से यहाँ पहुंचा जा सकता है। छतरपुर से मऊ सहानिया धुबेला की दूरी महज 20 किलोमीटर है। वहीं हरपालपुर से मऊ सहानिया धुबेला की दूरी 35 किलोमीटर पड़ती है, जबकि ओरछा से मऊ सहानिया धुबेला की दूरी 100 किलोमीटर है। यहाँ पहुंचने के लिए ट्रेन की सुविधा भी मौजूद है। पर्यटक झांसी जंक्शन से ओरछा रेलवे स्टेशन पहुंचकर यहाँ पहुंच सकते हैं। इसके अलावा हरपालपुर रेलवे स्टेशन से भी रेल मार्ग के जरिए यहाँ पहुंचा जा सकता है। राजस्थान के पर्यटक उदयपुर जोधपुर इंटरसिटी और दिल्ली के पर्यटक यूपी संपर्क क्रांति ट्रेन के जरिए यहाँ सीधा पहुंच सकते हैं। वहीं उड्डयन विभाग ने भी पर्यटकों की सुविधा के लिए यहाँ हवाई सेवाएं दी हैं। यहाँ पर खजुराहो हवाई अड्डे से 65 किलोमीटर का सड़क मार्ग तय कर पहुंचा जा सकता है। पर्यटन के लिहाज से अब ये जगह विकसित होने लगी है। धीरे धीरे यहाँ पर सैलानियों का जुटना शुरू हो गया है। chhatrasal की नगरी में घुसते ही सैलानियों को सुखद अनुभव होने लगता है, जिसकी वजह से इस नगरी को लेकर सैलानियों में आकर्षण बढ़ता जा रहा है।
और इसी के साथ Dharohar में आज बस इतना ही। मुझे दें इजाजत। नमस्कार।